तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे आयुष्मान कार्ड के बारे में। जैसा कि आप सभी लोगों को पता ही होगा कि आयुष्मान कार्ड से सालाना पाँच लाख का इलाज होता है फ्री में। जो भी हॉस्पिटल आयुष्मान कार्ड के अंतर्गत आता है उस हॉस्पिटल में आप अपने परिवार के किसी भी सदस्य का इलाज करा सकते हैं फ्री में। सालाना पाँच लाख तक का इलाज होता है आयुष्मान कार्ड के थ्रू। ये कार्ड आपको बनाने के लिए पहले तो सीएससी सेंटर जाना पड़ता था, वहीं से आपको आयुष्मान कार्ड बनाना पड़ता था। लेकिन अब आयुष्मान कार्ड से रिलेटेड एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ चुकी है, बहुत ही अच्छी खबर आ चुकी है, जिससे आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए आपको कहीं पर भी नहीं जाना होगा। आप अपने घर बैठे ही आयुष्मान कार्ड बना सकते हैं, जो कि पाँच लाख तक का फ्री में इलाज होता है सालाना। आप अपने परिवार के किसी भी सदस्य का कोई भी अगर बीमारी है और उसका इलाज कराना चाहते हैं और आपके पास आयुष्मान कार्ड है तो आप उसके बीमारी का इलाज जो है फ्री में करा सकते हैं आयुष्मान कार्ड के थ्रू। तो चलिए आज हम बताएंगे कि किस प्रकार से आप ये आयुष्मान कार्ड फ्री में बना सकते हैं, वो भी घर बैठे कैसे बना सकते हैं। भारत सरकार ने आयुष्मान कार्ड फ्री में बनाने के लिए, घर बैठे बनाने के लिए एक नया पोर्टल लॉन्च कर दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस पोर्टल का नाम है Setu dot P M J Y dot G O V dot in. इस पोर्टल का लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वेबसाइट का लिंक जो भी है डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। यहाँ से आप अपना आयुष्मान कार्ड जो है बना सकते हैं, फ्री में बना सकते हैं। साथ ही आप यहाँ से आप अपना आयुष्मान कार्ड डाउनलोड भी कर सकते हैं। चलिए हम आप लोगों को दिखाते हैं आयुष्मान कार्ड किस प्रकार से इस पोर्टल के थ्रू बनेगा। अगर आप आयुष्मान कार्ड बनाना चाहते हैं इस पोर्टल के थ्रू तो सबसे पहले आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं register yourself search beneficiary, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे और यहाँ आप अपना आधार नंबर डालेंगे और यहाँ सबमिट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, वो ओटीपी यहाँ पर डालेंगे। इसके बाद यहाँ वैलिडेट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही ओटीपी डालकर वैलिडेट पर क्लिक करते हैं, इसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार सा पॉपअप खुलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं e K Y C has been verified successfully, इसे ओके करेंगे। ओके करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके आधार कार्ड में जो भी डिटेल्स है, आपने जो आधार नंबर डाले हैं, आपने जो मोबाइल नंबर डाले हैं, आपके आधार कार्ड में जो भी डिटेल्स भरा हुआ है, आपका नाम, आपका जेंडर जो भी है वो ऑटोमेटिक यहाँ पर फैक्स कर लेता है। नीचे आपका फ़ोटो भी देखने को मिल जाएगा, आपका जो आधार कार्ड में फ़ोटो है वो भी डिटेल्स यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसके बाद नीचे आएंगे, नीचे यहाँ पर कम्युनिकेशन एड्रेस का डिटेल्स दिया गया है, इसे भी आप भर सकते हैं। या फिर अगर आपका कम्युनिकेशन एड्रेस और आधार कार्ड में जो भी एड्रेस है वो अगर सेम है तो यहाँ प्लीज़ चेक पर क्लिक कर सकते हैं।
इसके बाद नीचे आएंगे, नीचे यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को आपको मिलेगा एप्लीकेशन टाइप, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और बीस टू पॉइंट ज़ीरो पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ रोल टाइप सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर नीचे आएंगे, सेल्फ यूज़र यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं सेल्फ यूज़र, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ प्लीज़ चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ लॉगिन नेम डालेंगे, जो भी लॉगिन नेम आप बनाना चाहते हैं। इसके बाद यहाँ क्रिएट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्रिएट पर क्लिक करते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं लॉगिन हैज़ बीन क्रिएटेड, आपका लॉगिन नेम जो है यहाँ पर क्रिएट होकर दिखाएगा। इसके बाद इसे ओके करेंगे। इसके बाद फिर से बैक आ जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं ई के वाई सी वेट अप्रूवल, इस पर हम क्लिक करेंगे और अभी लॉगिन करके दिखाएंगे। आपने जो भी मोबाइल नंबर डालकर रजिस्टर किए हैं वो मोबाइल नंबर यहाँ पर डालेंगे और साइन इन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, वो ओटीपी यहाँ पर डालेंगे और वैलिडेट पर क्लिक करेंगे। ओटीपी अभी तक नहीं आया है, शायद कोई प्रॉब्लम होगा, पोर्टल में कोई काम चल रहा होगा, इसलिए हम आगे का वीडियो आप लोगों को नहीं दिखा पा रहे हैं। लेकिन आप जैसे ही यहाँ पर ओटीपी डालकर वेरीफाई कर लेते हैं वैलिडेट पर, तो आपके सामने आपका स्टेट सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाता है। साथ ही आप अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट करेंगे और अपने तहसील का नाम। इसके बाद आप अपना गांव का नाम सेलेक्ट करेंगे और नीचे आपको पूरा डिटेल्स देखने को मिल जाएगा कि आपके गाँव में कितने आदमी का नाम आयुष्मान कार्ड लिस्ट में है और उस लिस्ट में से आपको अपना नाम सेलेक्ट कर लेना है और यहीं से आप अपना आयुष्मान कार्ड बना पाएंगे। आने वाले वीडियो में कोशिश करेंगे कि ओटीपी अगर आ जा रहा है तो आपको एक प्रॉपर वीडियो बनाकर दिखाएंगे कि किस प्रकार से इस पोर्टल से आयुष्मान कार्ड आप बना सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।